नमस्कार, INBCN NEWS के दिन विशेष कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। आइए नजर डालते हैं खबरों की ओर। भारत के प्रथम मुस्लिम मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद हिदायतुल्लाह का आज के दिन 17 दिसंबर 1905 को जन्म हुआ था। मोहम्मद हिदायतुल्लाह को भारत के प्रथम कार्यवाहक राष्ट्रपति कहना अधिक उपयुक्त रहेगा, क्योंकि भारत की संवैधानिक व्यवस्था के मुताबिक निर्वाचित राष्ट्रपति नहीं थे। उन्होंने दो मौकों पर भारत के कार्यवाहक राष्ट्रपति के तौर पर भी कार्यभार संभाला था। इसके साथ ही वो एक पूरे कार्यकाल के लिए भारत के छठे उपराष्ट्रपति बने थे।
31 अगस्त उन्नीस सौ उनासी को हिदायतुल्लाह को सर्वसम्मति से भारत का उपराष्ट्रपति बनाया गया था। उनका कार्यकाल 31 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी तक रहा। उन्नीस सौ उनासी से उन्नीस सौ चौरासी तक उपराष्ट्रपति रहते हुए वह जामिया मिलिया इस्लामिया दिल्ली और पंजाब यूनिवर्सिटी के कुलपति भी रहे। 4 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे को हिदायतुल्लाह को भारतीय विद्या परिषद की मानद सदस्यता भी प्रदान की गई। उपराष्ट्रपति पद का कार्यकाल संपन्न होने के बाद ए एम हिदायतुल्लाह को आजाद पंछी जैसी प्रसन्नता महसूस हुई थी। उन्होंने एक अहम दायित्व को निष्ठापूर्वक निभाया था। इस दौरान यह उपराष्ट्रपति होने के चलते राज्यसभा के अध्यक्ष भी थे, किंतु इन पर कभी भी पद के गलत इस्तेमाल अथवा पक्षपात करने का आरोप नहीं लगा। उच्च सदन में यह सभी सदस्यों के चहेते दोस्त रहे। अवकाश ग्रहण कर लेने के बाद जाने माने राजनेताओं ने इनकी मुक्त कंठ से तारीफ की। जब यह उपराष्ट्रपति पद का कार्यकाल पूर्ण करने के बाद मुंबई के लिए रवाना हुए तो नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर उन्हें विदा करने वालों में तत्कालीन पीएम इंदिरा गांधी, उपराष्ट्रपति आर वेंकटरमण, गृहमंत्री नरसिम्हा राव और उच्च अधिकारीगण मौजूद थे। 18 सितंबर उन्नीस सौ बयासी को हृदयघात के कारण उनका निधन हो गया था।
भारतीय अभिनेता, निर्माता और मॉडल जॉन अब्राहम ने कई विज्ञापनों के लिए मॉडलिंग की है। वह अपनी बॉडी की वजह से युवाओं में काफी लोकप्रिय है। आज ही के दिन 17 दिसंबर 1972 को कोच्चि में उनका जन्म हुआ था।
जॉन अब्राहम को बचपन से ही मॉडलिंग का शौक था। कॉलेज के दिनों से ही वो अपनी बॉडी बनाने पर ध्यान देते थे। आज भी उनकी फिल्मों में उनका शरीर कमाल का होता है। बॉलीवुड में जॉन की गिनती उन बेहद कम अभिनेताओं में होती है जो अपने आप को फिट रखने के लिए बहुत ज्यादा जिम में मेहनत करते हैं। इसके साथ जॉन का बाइक प्रेम तो सभी जानते हैं। जॉन अब्राहम ने हिंदी सिनेमा जगत में बाइकों को चर्चित बनाने में विशेष सहयोग दिया। फिल्म धूम में उन्होंने अपने बाइक प्रेम को बखूबी दर्शकों के सामने रखा। जॉन अब्राहम का जन्म 17 दिसंबर उन्नीस को मुंबई में हुआ। मायानगरी में पैदा होने की वजह से शुरू से ही उनका लगाव सिनेमा से जुड़ा रहा। मुंबई के Jai Hind college time and space media entertainment promotions limited नामक मीडिया कंपनी में काम किया, जो कुछ समय बाद ही पैसों की कमी के चलते बंद हो गई। उसके बाद उन्होंने एंटरप्राइजेस नेक्सस में मीडिया में आयोजक का काम किया। 1999 में उन्होंने ग्लैड्रैक्स मैनहंट प्रतियोगिता जीती और मैनहंट अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता के लिए फिलीपींस चले गए, जहां उन्हें दूसरा स्थान मिला। बस यही से वह एक सुपर मॉडल के सफर पर निकल चले। लंदन, न्यूयॉर्क सिटी आदि जैसे शहरों में मॉडलिंग के बाद वो भारत वापस आ गए और कई विज्ञापनों में काम किया। यही से उन्हें म्यूजिक वीडियोस में भी काम मिलना शुरू हुआ और पंकज उधास, हंसराज हंस, बाबुल सुप्रियो आदि के म्यूजिक वीडियो में भी दिखाई दिए। अपने अभिनय कौशल में सुधार करने के लिए जॉन अब्राहम ने किशोर नामित कपूर एक्टिंग लैब के कोर्स किया और अपने फिल्मी सफर की शुरुआत की।
भारत के प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी, गांधीवादी और पत्रकार भोगराज पट्टाभि सीतारामैया ने दक्षिण भारत में स्वतंत्रता की अलख जगाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उन्होंने राष्ट्रीय हितों को दूसरे हितों के मुकाबले हमेशा प्राथमिकता में रखा। सीतारामैया राष्ट्रपति महात्मा गांधी के प्रमुख सहयोगियों में से एक थे। आज ही के दिन उन्नीस सौ उनसठ में उनका निधन हुआ था।
पट्टाभी सीतारामैया का जन्म 24 दिसंबर 1880 को आंध्र प्रदेश के नेल्लूर तालुके में एक निर्धन परिवार में हुआ था। उनके पिता आठ रुपए प्रति महीने के वेतन पर गृहस्थी चलाते थे। जब सीतारामैया चार पाँच वर्ष के थे तभी उनके पिता का देहांत हो गया। अनेक कठिन परिस्थितियों के आने पर भी उन्होंने अपनी शिक्षा जारी रखी। उन्होंने अपनी बीए की डिग्री मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से प्राप्त की। काकीनाडा के एक धनी वकील की कन्या से उनका विवाह हुआ। इसके बाद उन्होंने मेडिकल की पढ़ाई पूरी की और मछलीपट्टनम में चिकित्सक के रूप में व्यावसायिक जीवन में लग गए। राष्ट्रीयता की भावना उनके अंदर आरंभ से ही विद्यमान थी। बंग भंग के विरुद्ध देशव्यापी आंदोलन का उन पर प्रभाव पड़ा था। कॉलेज के दिनों से ही वे कांग्रेस के संपर्क में आ चुके थे। राष्ट्रीय विचारों के प्रचार के लिए उन्होंने जन्मभूमि नामक एक साहित्यिक पत्र भी निकाला था। सन 1916 से उन्नीस सौ बावन तक वे अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के और अनेक बार कार्य समिति के सदस्य भी रहे। जब सन उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस अध्यक्ष के निर्वाचन में पट्टाभी सीतारामैया सुभाष चंद्र बोस से पराजित हो गए, तब महात्मा गांधी ने उनकी हार को अपनी हार कहा था। भारत की आजादी के बाद वर्ष उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन तक वे मध्य प्रदेश राज्य के राज्यपाल रहे थे।
BCN news के DIN VISHESH कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।